कॉशन इस अट वाट रेट ओफ कंपाउंड इंटरेस्ट पर एनूम विला सम आफ रूपीस 12100 पिकम्स रूपीस 1348.32 इन टू इर्स तो कॉशन में हमें पूचा गया कि किस रेट ओफ इंटरेस्ट पे 12100 रूपीस का एक amount हो जाता है 1348.32 रूपीस टू इर्स के compound इंटरेस्ट पे चाहिए हम हमारा का ईर्ट ऑफ इंटरेस्ट अगर हम principal और amount का ratio लें तो principal है 1280 रूपीस एफ मारा 1348.32 रूपीज तो अगर इसको simplify करें तो यहां से point अटेगा और यहां पर 20 जाएंगी तो इनकी cutting करें तो यहां से यहां आएगा 10,000 और यहां पर आएगा 11,236 तो अगर यहां से 2 years का ratio देखें तो यहां आएगा 10,000 ratio 11,236 अगर 1 year के लिए calculate करें तो इन दोनों का हम लेंगे square root तो इसका square root आएगा 100 units और इसका square root आएगा 106 तो अगर हमारे पास principal है 100 units और amount है 106 तो यहां से हमारे पास compound interest आएगा 6 units तो अगर rate percent find करें तो यह 6 unit हमारे पास interest आएगा 100 units पे इसको multiply करेंगे 100 से तो यहां पर rate percent हमारे पास आएगा 6% per annum सो मेरा करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नमबर 4 6% पर एनम